MMB Teaching Point के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप Lekhpal में डीबी के लिए शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं तो आप सभी को ये सात जरूरी जो डॉक्यूमेंट है जो मैं बताने जा रहा हूं उनको आपको अभी से रेडी करके रखना है ताकि डीबी के टाइम कोई भी दिक्कत ना आए। निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र कितना पुराना होना चाहिए, अगर महिला शादीशुदा है तो किसके पक्ष से जो निवास प्रमाण पत्र है और जाति प्रमाण पत्र है वो निर्गत होना चाहिए। साथ ही साथ अगर डॉक्यूमेंट में आपके कहीं पर कोई गलती है तो उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं, फॉर्म में कहीं पर कोई गलती है तो कैसे ठीक कर सकते हैं, एड्रेस पहले आपका कुछ और था बाद में चेंज हो गया, कैसे ठीक हो सकता है, और जो चेकलिस्ट एक बनती है यानी किस क्रम से आपको डॉक्यूमेंट लगाने हैं अपने सभी शैक्षिक प्रमाण पत्र और ये वाले डॉक्यूमेंट, फोटो कितने चाहिए, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट जानकारी आपको दी जाएगी। आप इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। इससे पहले हमने कट ऑफ वाला वीडियो बना रखा है, आप वो वाला वीडियो जो है जाकर के यूपी ट्रिपल एस सी के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं या वीडियो सेक्शन में जाकर के देख सकते हैं। साथ ही साथ कुछ ऐसे बच्चे हैं जो सोमवार को आयोग जा रहे हैं जिनकी डीबी से ज़्यादा नंबर है बट वो शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाए, तो उसका वीडियो है, आप जाकर के वहाँ से देख सकते हैं। वीडियो में एक जरूरी सूचना मैं आपको और दे दूं, फिर मैं डीबी डॉक्यूमेंट की आपको लिस्ट दिखाता हूं। देखिए, आज से आपकी जो परीक्षा है वीडियो री एग्जाम 2018 वाली, मात्र 50 दिन शेष बचे हैं। ऐसे में अगर आप हमारा पेड बैच 199 में जो कि मिल रहा है ऑफर के साथ, अगर आप इसे ज्वाइन कर लेते हैं, लिंक इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो डायरेक्ट आपको सभी पीडीएफ्स मिल जाएंगे और आप अच्छे तरीके से उनको डाउनलोड करके पढ़ लीजिए। 100% आप वीडियो जो है यहाँ पर बन जाएंगी। बाकी जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे सब कुछ वहाँ पर दिया जा रहा है, तो बैच को आप ज्वाइन कर लीजिए। आपके एक जो रिचार्ज है उससे बहुत कम प्राइस यहाँ पर रखा गया है, तो अच्छी तैयारी के लिए अभी के अभी जरूर ज्वाइन करें। अब बात करते हैं Lekhpal के डॉक्यूमेंट्स को लेकर के। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे जो है जाति प्रमाण पत्र की। अगर कोई महिला अभ्यर्थी है, शादीशुदा है, तो उसका जो है जाति प्रमाण पत्र पिता पक्ष से निर्गत होना चाहिए। क्योंकि आप सभी को पता है कि जो जाति होती है वो बाई बर्थ डिसाइड होती है। आप जहां पर जन्म लेते हैं, जिस परिवार में जन्म लेते हैं, आप उसी कास्ट के होते हैं। कभी-कभी होता क्या है कि मान लीजिए कि आप एक एससी कैटेगरी की महिला हैं और आपने जो है जनरल कैटेगरी में जाकर के किसी पुरुष से शादी कर लिया, तो ऐसे में आप जो है जनरल कैटेगरी के तो नहीं हो जाएंगे, क्योंकि बाई बर्थ आप एससी कैटेगरी की हैं। इसीलिए आपका जो सर्टिफिकेट होगा वो जो है आपके पिता पक्ष से निर्गत होना चाहिए। अब मान लीजिए आप जनरल कैटेगरी की महिला हैं और आपने एससी कैटेगरी में जाकर के शादी कर लिया, तो ऐसे में आप एससी कैटेगरी की तो नहीं हो जाएंगे, आप जो है जनरल कैटेगरी के ही रहेंगे बाई बर्थ। तो ऐसे में आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो पिता पक्ष से निर्गत होना चाहिए। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो पिता पक्ष से निर्गत होना चाहिए। तो ये डाउट यहाँ पर खत्म होता है। दूसरा डाउट यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई भी गलती हो गई है तो आपको क्या करना है। देखिए, अगर डॉक्यूमेंट में कोई भी गलती है तो आप अभी अगर सही करवाना चाहते हैं तो आप बोर्ड वगैरह जा करके, जैसे मान लीजिए आपके कोई हाई स्कूल है, इंटर की मार्कशीट है, आधार कार्ड है उसमें अगर कोई गलती है तो अगर ऑनलाइन वो सही हो सकती है तो आप जा करके उसे सही करवा सकते हैं। अगर नहीं सही हो सकती है तो आपको एक एफिडेविट बनवा लेना होगा, जहां पर जो गलती है उसको आपको मेंशन कर देना होगा, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। एफिडेविट अगर लगा देंगे तो काम आपका चल जाएगा। लेकिन जब आप डीबी करवाने जाएंगे उस समय आपके पास जो एफिडेविट यानी नोटरी है वो बनी हुई होनी चाहिए। तो दस रुपये के स्टाम्प पर आपको नोटरी बनवा लेनी है अगर कहीं पर कोई दिक्कत है। और आधार कार्ड वगैरह में अगर कोई एड्रेस वाला इशू है, कहीं कोई दिक्कत है, तो आप उसको जो है अभी ठीक करवा सकते हैं। अगर आप अभी करेक्शन करवा लेंगे तो डीबी के टाइम तक आपका सब कुछ ओके यहाँ पर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगर डॉक्यूमेंट में ज़्यादा दिक्कत है तो आप उसको ऑनलाइन करेक्ट करवा लीजिए, और अगर छोटी बहुत दिक्कत है और नहीं करवा पाते हैं तो आप जो है उसके लिए डी डीबी के टाइम नोटरी या एफिडेविट लगा देंगे तो काम आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अब फार्म में मान लीजिए कोई गलती आपसे हो गई फार्म भरने में, सपोज that आपका नाम जो है रमेश था, R E M A S H, Ramesh Kumar Yadav था, और आपने सिर्फ फार्म में रमेश कुमार ही फिल किया है, तो ऐसे में कोई दिक्कत नहीं होगी। आप एक डी जो है जो एफिडेविट है उसको बनवा लीजिएगा और उनको बता दीजिएगा ये मानवीय भूल हुई है फार्म भरने में साइबर कैफे की तरफ से, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप वहां पर कंसिडर कर लिए जाएंगे। जब आप वहां पर पहुंचेंगे डीबी के टाइम तो आपको एक फार्म जो है भरवाया जाएगा, इसमें आपको कंप्लीट जो जानकारी है वो भरनी है। उस समय आपको कोई भी गलती वहाँ पर नहीं करनी है। और अगर आप नोटरी वहीं पर सबमिट कर देते हैं कि हाँ ये एरर हमसे हो गई फार्म भरने में, तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप जो है यहाँ पर वैलिड हो जाएंगे, तो कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए। अब आगे बात करेंगे यहीं पर कि आपके जो सर्टिफिकेट हैं वो कितने पुराने होने चाहिए। जैसे आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, ये सर्टिफिकेट आपके कितने पुराने होने चाहिए। तो देखिए तीन साल से ज़्यादा कोई भी पुराना सर्टिफिकेट आप ना लेकर के जाएं, बेहतर रहेगा। तो तीन साल से ज़्यादा पुराना कोई भी सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। पहली चीज़ आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, यानी जनवरी 2020 से पहले का अगर कोई भी सर्टिफिकेट है तो बिल्कुल नहीं चलेगा। अगर इसके बाद का सर्टिफिकेट है तो आप उसको आराम से ढूंढ लीजिए, वो बिल्कुल चल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और ये सभी कैटेगरी पर लागू होता है, ओबीसी, एससी, एसटी पर लागू होता है, आप सभी को पता ही अच्छी तरीके से। और अगर जो है इसके बाद का है तो बिल्कुल आप ढूंढ लीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर जो है इससे पहले का है तो आप अभी जो है न्यू अप्लाई कर दीजिए, और जो न्यू अप्लाई करेंगे उसको भी साथ में लेकर के जाना है, और जो पुराना वाला आपका है 2020-22 के पहले वाला वो भी आपको साथ में लेकर के जाना है। हालांकि लगेगा वहाँ पर न्यू वाला ही, लेकिन पुराना वाला भी साथ में आपको रखे लेना है, कहीं पर कोई दिक्कत ताकि ना हो। तो इस तरीके से आपने समझ लिया कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट होने चाहिए, यानी डोमिसाइल, इनकम और जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है वो 1 जनवरी 2020 के बाद का होना चाहिए, उससे पहले का नहीं होना चाहिए।
अब ईडब्ल्यूएस आपका जो होना चाहिए वो 1 अप्रैल 2021 के बाद का होना चाहिए और 28 जनवरी 2022 के बीच का होना चाहिए, जो कि फार्म भरने की जो लास्ट डेट थी वो 28 जनवरी 2022 रखी गई थी फार्म की। तो आपकी जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है वो 1 अप्रैल 2021 से लेकर के 28 जनवरी 2022 के बीच का बना हुआ होना चाहिए। इन दोनों डेट में बने गए सर्टिफिकेट बैन नहीं होंगे, बाकी जो है नहीं मान्य किए जाएंगे। साथ ही साथ आपका जो वित्तीय वर्ष है ऊपर जो है 21-22 होना चाहिए और बीच में जो है 20-21 होना चाहिए, कुछ इस तरीके से। यहाँ पर देख सकते हैं 7 अप्रैल 2021 की डेट में ये जो है जारी किया गया है। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट ऊपर वित्तीय वर्ष आपका 2021-22 होना चाहिए और यहाँ पर वित्तीय वर्ष 2020-21 होना चाहिए। तो अगर ये दोनों करेक्ट हैं और आपका सर्टिफिकेट 1 अप्रैल 2021 से लेकर के 28 जनवरी 2022 के बीच का जारी है तो आप 100% आपका जो ईडब्ल्यूएस है वो वैलिड है, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए, इनकम के बारे में कहीं पर आपको बताया नहीं जाएगा, कहीं पर आपसे इनकम शायद डीबी के टाइम मांगी नहीं जाएगी, लेकिन फिर भी अगर आप बनवा लेते हैं तो मेरे हिसाब से बेटर रहेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। पचास रुपये में इनकम सर्टिफिकेट आपका बन जाएगा। बाकी डोमिसाइल और कास्ट तो ये हंड्रेड परसेंट जरूरी जरूरी है सभी के लिए, ये सभी को लगाना होगा। अब आगे बढ़ें, जो Lekhpal डीबी लेटर आपका निकलेगा साइट से, जब डीबी डॉक्यूमेंट जारी होंगे तो आप साइट पर जाएंगे, जिस तरीके से एडमिट कार्ड डाउनलोड होता है डीबी के लिए उसी तरीके से जब आप डाउनलोड करेंगे तो Lekhpal का डीबी लेटर जारी होगा। डीबी लेटर के साथ कुछ अन्य जो प्रपत्र होंगे वो भी जारी होंगे, उनको आपको भरना होगा। फिर आपकी शैक्षिक योग्यता के संबंध में आपको हाई स्कूल की अंक पत्र प्रमाण पत्र और इंटरमीडिएट की अंक पत्र प्रमाण पत्र, पहले अलग अलग भी मार्कशीट आती थी, नंबर अलग होते थे और सर्टिफिकेट अलग होता था। जिनका एक में है उनको एक वाली ज़रूरत है, जिनका अलग अलग है उनको दोनों ज़रूरत है। तो ये ओरिजिनल आपको ले जाना होगा। बाकी जो सर्टिफिकेट मैंने बताए हैं वो भी आपको ओरिजिनल ले जाना होगा। इसके अलावा आरक्षण का लाभ लेने के लिए हमने बता दिया कि S C, S T, O B C को और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को यहाँ पर EWS certificate, domicile certificate, income certificate, caste certificate, DFF के लिए डीएफएफ सर्टिफिकेट, पीएच कैटेगरी वाला सर्टिफिकेट, ये सभी आपके पास ओरिजिनल जो है होने चाहिए। इसके अलावा कम से कम आपके पास जो है 10 फोटोग्राफ होने चाहिए। खैर वहाँ पर 4 से 5 ही लगेंगे, लेकिन आप कम से कम 10 फोटोग्राफ लेकर के जाएं और सभी अभिलेखों की एक जो छाया प्रति जो है आपको ले जानी होगी। मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट आप अटैच करेंगे वो सभी डॉक्यूमेंट की एक सेट जो है फोटोकॉपी होनी चाहिए। मैं फिर कहूँगा कि आप 2 सेट फोटोकॉपी लेकर के जाएं ताकि कहीं पर कोई दिक्कत ना हो। तो ये डॉक्यूमेंट की पूरी लिस्ट थी, इससे ज़्यादा कोई भी डॉक्यूमेंट वहाँ पर नहीं मांगा जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और हाँ, अगर आपने फॉर्म भरते वक्त ग्रेजुएशन की डिटेल्स भी फिल की है तो आपको ग्रेजुएशन की डिटेल्स के लिए जो ओरिजिनल मार्कशीट होगी ग्रेजुएशन की और डिग्री, उसे भी दिखाना होगा। तो जिसने भी फिल किया है ग्रेजुएशन की डिटेल्स, वो अपनी जो है ग्रेजुएशन की मार्कशीट सभी ईयर्स की या सभी सेमेस्टर्स की, और प्लस जो डिग्री है, अगर डिग्री नहीं मिल पा रही है तो आप प्रोविजनल निकलवा लीजिए, उसको आपको लेकर के जरूर जाना होगा। बाकी अभी करेक्टर सर्टिफिकेट नहीं लगेंगे, वो बाद में लगेंगे, जब लगेंगे हम आपको बता देंगे। इससे ज़्यादा कुछ भी डॉक्यूमेंट लगने वाला नहीं है। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैंने सब कुछ अच्छे तरीके से यहाँ पर बता दिया है। और अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो अन्य ग्रुप्स में जहाँ पर आप सेलेक्ट हैं, जहाँ पर ज्वाइन किए हुए हैं, वहाँ तक शेयर करिएगा, ताकि और भी जो साथी हैं वो डी बी के लिए जो डॉक्यूमेंट अच्छे तरीके से बनवा पाएँ। बाकी डी बी स्किप पर आप लोग अच्छे तरीके से फोकस करिएगा ताकि डी बी स्किप हो जाए और कट ऑफ जो मैंने बताई है उसके आसपास आपकी कट ऑफ यहाँ पर रह सके। अस्सी कट ऑफ टच नहीं होगी, इस चीज़ को आप नोट डाउन कर लीजिएगा। फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक ले thanks for watching this.